dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। देश के अलग अलग हिस्सों से आ रही भीड़ हिंसा की खबरों ने फिर एक बार चिंता में डाल दिया है। विराम। कुछ ही दिन पहले मध्य प्रदेश के नीमच में एक शख्स को वाहन से बांधकर घसीटा गया कोमा जिसमें उसकी मौत हो गई। विराम। ऐसी घटनाओं का दुष्प्रभाव यह पड़ रहा है कि इन पर अंकुश लगने के बजाय इनके प्रति लोगों का आकर्षण बढ़ता देखा जा रहा है। विराम। यही कारण है कि मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में देवास कोमा उज्जैन कोमा इंदौर में भीड़ में हिंसा की घटनाएँ निरंतर सामने आ रही हैं। विराम। उज्जैन के महिदपुर में धार्मिक नारे न लगाने पर दुकानदार का सामान फेंकने और देवास जिले के हाटपीपल्या में आधार कार्ड नहीं दिखाने पर फेरी वाले को पीटने की घटनाएँ भी सामने आई। विराम। ये सभी घटनाएँ कुछ दिन के अंतराल पर हुई हैं। विराम। इंदौर का मामला तो राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा का विषय बना था कोमा जिसमें भीड़ एक युवक की पिटाई करती दिखाई दे रही है। विराम। यह घटना इंदौर में बाणगंगा क्षेत्र की है कोमा जहां चूड़ी बेचने वाले एक शख्स को लोगों ने पीट दिया। विराम। पुलिस ने दोनों पक्षों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। विराम। चूड़ी बेचने वाले के खिलाफ पोक्सो कानून के तहत मामला दर्ज किया गया है। विराम। उस पर पहचान छिपाने के आरोप भी लगे हैं। विराम। अब सवाल मौके पर न्याय करती भीड़ पर खड़े होते हैं। विराम। अगर वह युवक दोषी है कोमा तो इसकी जांच करने का काम पुलिस और सजा देने का काम न्यायपालिका का है। विराम। हमारी व्यवस्था में भीड़ को यह अधिकार किसने दिया कि वह सड़कों पर न्याय करने उतर जाए। सड़कों पर न्याय करती भीड़ ने एक बार फिर व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया और भीड़ हिंसा पर चर्चा को जन्म दिया है। पैराचंद भारतीय संविधान की प्रस्तावना में हम शब्द इस राष्ट्र में निवास करने वाले सभी नागरिकों के लिए प्रयोग किया गया है कोमा पर जब पालघर जैसी भीड़ हिंसा की घटनाएँ होती हैं कॉमा तो हम पर प्रश्न चिन्ह लग जाते हैं विराम। पालघर की घटना से पूरा देश स्तब्ध था कॉमा सोशल मीडिया पर वायरल घटना के वीडियो ने तब भी मनुष्यता पर सवाल खड़े किए थे विराम। ऐसी घटनाओं को भीड़ हिंसा के रूप में देखने के बजाय धार्मिक रंग देने से एक नई बहस जन्म ले लेती है विराम। भीड़ हिंसा वह सामाजिक विकृति है जो किसी धर्म में विश्वास नहीं करती विराम। भारत जैसे राष्ट्र कोमा जिसमें भिन्न भिन्न जाति कोमा धर्म कोमा भाषा वाले नागरिक निवास करते हैं कोमा ऐसी घटनाएँ उसकी प्रकृति के प्रतिकूल सिद्ध होती हैं विराम। सवाल मनुष्य की बुद्धि और विवेक पर भी उठते हैं कि हम हिंसा के प्रति इतने आकर्षित क्यों हो रहे हैं। किसी अफवाह मात्र के आधार पर अपना विवेक शून्य कर ऐसी घटनाओं को अंजाम देकर हम साबित क्या करना चाहते हैं। पैरा चेंज। ऐसी घटनाओं पर कानूनी रूप से अंकुश लगाने के लिए सबसे पहला प्रयास मणिपुर ने लीचिंग निरोधक कानून बनाकर किया था विराम। उसके बाद राजस्थान और फिर पश्चिम बंगाल की सरकारें भी भीड़ हिंसा की घटनाओं को गंभीर मानते हुए इनकी रोकथाम हेतु कानून पारित कर चुकी हैं विराम। पश्चिम बंगाल विधेयक कोमा 2019 में किसी व्यक्ति को घायल करने वालों को तीन वर्ष से आजीवन कारावास तक की सजा का प्रावधान किया गया है और अगर उसमें किसी की मृत्यु हो जाती है विराम तो मृत्युदंड या कठोर आजीवन कारावास का प्रावधान भी है विराम। वहीं राजस्थान में भीड़ हिंसा पर आजीवन कारावास तथा पाँच लाख रुपए तक के जुर्माने का प्रावधान किया गया है कोमा। पर ऐसा कर देने से भीड़ हिंसा की घटनाओं में कमी आई है क्या? पैरा चेंज। भीड़ हिंसा कितनी गंभीर समस्या है कोमा इस बात का आकलन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा व्यक्त चिंता के आधार पर किया जा सकता है विराम।
2018 में सर्वोच्च न्यायालय ने लीचिंग पर अंकुश लगाने के लिए डीएसपी स्तर के अधिकारी द्वारा भीड़ हिंसा की जांच करने के आदेश दिए थे। विराम। साथ ही विशेष कार्यदल कॉमा जो ऐसे लोगों के बारे में खुफिया जानकारी एकत्रित करें कॉमा जो इस तरह की वारदात को अंजाम देना चाहते हैं या अफवाह फैला रहे हैं कॉमा का गठन करने को कहा था। विराम। ये सब बातें सुनने में बेहद अच्छी लगती हैं कॉमा पर धरातल की वास्तविकता इसके उलट होती है। विराम। न्यायालय ने उस समय टिप्पणी की थी कि कोई भी नागरिक अपने आप में कानून नहीं बन सकता है। विराम। लोकतंत्र में भीड़ तंत्र की इजाजत नहीं दी जा सकती। विराम। इससे जाहिर होता है कि भीड़ किस प्रकार कानून से ऊपर होती जा रही है। पैराचेंज। वैश्विक संदर्भ में बात की जाए तो लीचिंग शब्द अमेरिका से आया है। अमेरिकी क्रांति के दौरान वर्जीनिया के बेडफोर्ड काउंटी के चार्ल्स लिंच अपनी निजी अदालतें बैठाने लगे और अपराधियों को बिना किसी कानूनी प्रक्रिया के सजा देने लगे। विराम। वहां लोगों की भीड़ के सामने पेड़ों तथा पुलों से लटकाकर अंग भंग कर और जिंदा जलाकर अमानवीय तरीके से हत्या की जाती थी। विराम। अमेरिका स्थित National Association for the Advancement of Coloured People की आंकड़ों के अनुसार अठारह से 1968 तक अमेरिका में 4743 लोगों की हत्या भीड़ द्वारा की गई। विराम। लीचिंग के शिकार लोगों में जहां 3446 अश्वेत अफ्रीकी अमेरिकी थे कॉमा वहीं इनमें एक हजार दो सौ सत्तानवे श्वेत लोग भी थे। विराम। हमारे देश में भीड़ हिंसा यानी मॉब लिंचिंग की प्रवृत्ति हर काल में देखी गई है। विराम। भीड़ ने सबसे पहले डायन बताकर महिलाओं को अपना शिकार बनाया कॉमा।
फिर यह प्रवृत्ति बदली और गोहत्या की अफवाहों पर भीड़ गोरक्षक बनकर मैदान में कूद पड़ी। विराम। कुछ समय बाद बच्चा चोरी के शक में भीड़ द्वारा पीटने का तीसरा चलन सामने आ गया। विराम। 5 अप्रैल कॉमा 2017 को राजस्थान के अलवर में 200 लोगों की गोरक्षक भीड़ ने दूध का व्यापार करने वाले पहलू खान को मार दिया। विराम। इस मामले को सर्वाधिक सुर्खियां मिली कॉमा पर इस घटना को भी धार्मिक रंग दे दिया गया। विराम। इंडिया स्पेंड वेबसाइट के अनुसार वर्ष 2010 से 2017 के बीच दर्ज तिरसठ मामलों में से सतानवे फीसद मामले पिछले तीन वर्षों के दौरान दर्ज हुए हैं। रिपोर्ट की माने तो वर्ष 2012 से अब तक सामुदायिक घृणा से प्रेरित ऐसी 128 घटनाएं हो चुकी हैं कॉमा जिनमें सैंतालीस लोगों की मृत्यु हुई और 175 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। विराम। जनवरी कॉमा 2017 से 5 जुलाई कॉमा 2018 के दरमियान दर्ज उनहत्तर मामलों में केवल बच्चा चोरी की अफवाह के चलते 33 लोग भीड़ हिंसा में मारे जा चुके हैं और निन्यानवे लोग गंभीर रूप से घायल हो चुके हैं। विराम। समाप्त।